dairy farm के लिए शेड कैसा होना चाहिए, शेड की ऊंचाई लंबाई किस तरह की होनी चाहिए, शेड बनवाते टाइम किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों अगर आप भी इन प्रश्नों के जवाब ढूंढ रहे हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पे हैं। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि एक शेड को बनाने के लिए क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए, शेड की ऊंचाई और लंबाई कितनी होनी चाहिए और किस तरह का शेड हमें बनवाना चाहिए। नए दर्शकों को मैं बता दूं कि हम इस चैनल पर इसी तरह से dairy farming रिलेटेड एजुकेशनल और इंफॉर्मेशनल वीडियोस बनाते रहते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट्स कीजिए कि आपको किस तरह के वीडियोस पसंद है। ये चार चीज़ तो दोस्तों आप प्लीज़ अभी कर दीजिए। अब जैसा कि आपको पता है कि आज का टॉपिक है कि dairy शेड किस तरह का होना चाहिए, बट उस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आपको अपने dairy farm के लिए अच्छे और क्वालिटी एश्योर्ड पशु चाहिए तो आप हमें नीचे लिखे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। हम ऑलरेडी भारत के अनेकों राज्यों में dairy farming के लिए पशु भेज चुके हैं, जैसे महाराष्ट्र, गुजरात, बेंगलोर, जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा। तो नीचे लिखे नंबर पर हमें संपर्क करके आप क्वालिटी एश्योर्ड पशु प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। सबसे पहले तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि dairy farm को जनरली तीन टाइप्स में डिवाइड किया जाता है। एक तो मैनुअल, एक सेमी ऑटोमेटिक और एक ऑटोमेटिक। तो ये तीन टाइप्स के फार्म्स होते हैं जनरली। मैनुअल में सभी चीज़ें हाथ से होती हैं और कोई भी मशीन का प्रयोग नहीं होता है। जैसा कि आप आम घरों में देखते हैं, लोगों ने अगर 5-6 पशु पाले हुए हैं तो वो एक तरह का मैनुअल फार्म होता है, राइट। इसके अलावा अगर आप थोड़ा सा बड़ा फार्म देखते हैं जहाँ पे कि आप कुछ मशीनें देखते हैं, सब काम मशीनों से नहीं होता और ना ही सभी काम मैनुअल हाथों से होता है, जहाँ पे कुछ मशीनें इस्तेमाल होती हैं जैसे कि मिल्किंग मशीन, जनरेटर और भी बहुत सारी चीज़ें, तो वो एक सेमी ऑटोमेटिक फार्म में काउंट किया जाता है। इसके अलावा एक होता है हाई टेक या ऑटोमेटिक या फुल्ली ऑटोमेटिक dairy farm, जो कि अक्सर बड़े स्तर के फार्म होते हैं, जो कि सभी काम अपना मशीन्स के थ्रू करते हैं और ये फार्म अक्सर बहुत ही बड़े लेवल पे काम करते हैं। तो आज मैं आपको मैनुअल और सेमी ऑटोमेटेड फार्म के शेड डिज़ाइन के बारे में बताऊंगा। वैसे तो ये क्वेश्चन दोस्तों जनरली बहुत ही लोग हमसे पूछा करते हैं कि शेड का डिज़ाइन कैसा होना चाहिए, आप ज़रूर इस पे कोई वीडियो बनाइए। तो उसी चीज़ को सोचते हुए हमने आज ये वीडियो बनाई है। अब मैनुअल और सेमी ऑटोमेटेड फार्म्स को भी हम जनरली दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। एक तो वो फार्म जो कि 8 से 10 पशुओं के लिए होता है, ये फार्म या ये शेड जनरली लोग अपने घर में पशु पालने के लिए लगवाते हैं। और इसके अलावा दूसरे टाइप का जो फार्म है वो है 8 या 10 से ज़्यादा पशुओं के लिए, जो कि 20 या 50 तक भी जा सकता है। ये फार्म dairy farming के प्रोस्पेक्टिव से खोले जाते हैं और इसमें थोड़ा बहुत काम मशीनों से भी हो सकता है। तो आज इस वीडियो में मैं सबसे पहले तो आपको जो कि बिल्कुल बेसिक फार्म है, किसी ने घर में 5-10 पशु पाल रखे हैं, वो अपने घर में ही उनके पास कच्ची जगह है, तो उस कच्ची जगह में वो किस तरह से अपना पशुपालन कर सकते हैं और पशुओं के लिए शेड किस तरह से तैयार कर सकते हैं।
तो जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं कि मैं आज जो बात करने वाला हूँ इस तरीके के घर में बनाए कच्ची जगह पर शेड के बारे में बात करने वाला हूँ। ये शेड जनरली लोहे की या टीन की या सीमेंट की चादरों से बने होते हैं। अगर आप इसकी ऊंचाई की बात करें तो ये जनरली 8 से 10 फीट इनकी ऊंचाई होती है, क्योंकि ये घरों में ही एक कच्ची जगह के लिए बनाए जाते हैं, तो अपनी उस जगह को देखते हुए इसकी हाइट आप 8 या 10 फीट डिसाइड कर सकते हैं। अगर इसके एक तरफ दीवार हो तो आपके लिए थोड़ा बेनिफिशियल होगा, क्योंकि आपको फिर उसे सारी जगह से कवर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसकी लंबाई की अगर आप बात करें तो आप एक पशु के लिए तकरीबन साढ़े तीन से चार फीट की जगह छोड़ दीजिए और आप इस हिसाब से जितने आपके पास पशु हैं, जितने पशु के लिए आप शेड बनवाना चाहते हैं, आप उतनी उसकी लंबाई रख सकते हैं। इसके अलावा अगर दीवार से सटा हुआ आपका जगह है तो दीवार की साइड आप चारा डालने के लिए तीन फीट ऊंचाई और डेढ़ फीट चौड़ाई वाली एक जगह आपको बनानी चाहिए जिस पे कि आप चारा डाल सकें। आप इस तस्वीर में देख सकते हैं कि मैं किस तरह की जगह की बात कर रहा हूँ। अब इस खाने वाली जगह के बाद अगले सात से आठ फीट की आपको जो है चौड़ाई छोड़नी पड़ेगी, जिस पे कि पशु आराम से बैठ सकता है और खड़ा हो सकता है। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात दोस्तों ये है कि ये जो सात से आठ फीट वाली जो चौड़ाई है इसको आपको ढलान में रखना है, ताकि जो भी मलमूत्र वगैरह आपके पशु करते हैं वो उस ढलान के ज़रिए ड्रेनेज सिस्टम तक पहुँच सके। तो इस सात से आठ फीट की चौड़ाई के बाद आप देखेंगे कि एक आपको नाली की तरह एक ड्रेनेज सिस्टम बनाना है जिसके थ्रू मलमूत्र उस ड्रेनेज सिस्टम से डिस्पोज हो सके। इस नाली या फिर इस ड्रेनेज सिस्टम के लिए भी आपको ध्यान रखना है कि इसकी भी ढलान एक तरफ होनी चाहिए, ताकि इसके अंदर आने के बाद भी मलमूत्र एक जगह रुके नहीं, वो दूसरी तरफ चलते जाना चाहिए। इसके अलावा अब ये जो साइड आप देख रहे हैं यहाँ पर आप तरपाल या चादर से इसको सर्दियों के मौसम में ढक सकते हैं, जिससे कि आप अपने पशुओं की सर्दियों में देखभाल कर सकते हैं। इसके अलावा गर्मियों के लिए आपको विशेष ध्यान रखना पड़ेगा इलेक्ट्रिसिटी का और पंखों का। आप जनरली देखते हैं घरों में जो पशु पालते हैं वो एक जनरली फ़ैन एक लगवा के रखते हैं, या आप ऊपर भी छत पे भी फ़ैन लगवा सकते हैं उनके लिए। और इलेक्ट्रिसिटी का और पानी का आपको ज़रूर ध्यान रखना है, उनके लिए गर्मियों में पानी ज़रूर उपलब्ध होना चाहिए और बिजली का भी दोस्तों आपको इसी तरीके से ध्यान रखना है। इसके अलावा आप कोई छोटा कमरा इसके साथ में लगता हो तो वहाँ पे आप स्टोर कर सकते हैं उनका खाना। अगर आप चाहें तो और भी ज़रूरी सामान आप उस छोटे से कमरे में रख सकते हैं। तो ये तो था दोस्तों एक छोटे स्तर के फार्म, या आप कह लें कि अगर आपने घर में आठ या दस पशु पालने हैं तो उसके लिए आपको शेड डिज़ाइन किस तरह से करना चाहिए और क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। पर अगर आपके पास एक खुला एरिया है और आपके पास आठ या दस से ज़्यादा पशु हैं तो आप उस खुले एरिया में किस तरह से आपको शेड डिज़ाइन करवाना चाहिए, उस इन्फॉर्मेशन के लिए दोस्तों आपको करना होगा हमारा चैनल सब्सक्राइब, इस वीडियो को करना होगा लाइक और प्रेस करना होगा बेल आइकन, क्योंकि हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आपको उस तरीके का शेड किस तरह से डिज़ाइन करना चाहिए, जिसमें कि हम आपको फिजिकली फार्म पे लेकर चलेंगे और फार्म पे आपको हमारी टीम से मनप्रीत जी बताएंगे कि आपको किस तरीके से शेड डिज़ाइन करना चाहिए। इन हर तरीके के फार्म में दोस्तों आपको एक चीज़ हमेशा ध्यान रखनी है कि आपको प्रॉपर वेंटिलेशन सिस्टम ध्यान में रखना है, आपको इलेक्ट्रिसिटी ध्यान में रखनी है और आपको पानी की व्यवस्था ध्यान में रखनी है और इसके अलावा ड्रेनेज सिस्टम, ये चीज़ें आपको ज़रूर ध्यान में रखनी है दोस्तों। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट्स में लिखकर प्लीज़ बताइए कि आपको आज की वीडियो किस तरह की लगी और आप किस टॉपिक पर वीडियोस चाहते हैं। एक बार फिर आपको बता दूं, अगर आपको अपने dairy farm के लिए अच्छे पशु चाहिए तो आप हमें नीचे लिखे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। हम क्वालिटी एश्योर्ड पशु आपको प्रदान करते हैं। हम ऑलरेडी इंडिया में बहुत सी स्टेट्स में दुधारू पशु भेज चुके हैं, जैसे कि Maharashtra, कोलकाता, बिहार, पंजाब, हरियाणा आदि। तो दोस्तों हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट एपिसोड में और इन्फॉर्मेशन और नॉलेज लेकर। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।